Hello and welcome दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Technical Dilshad में। अगर आपके पास redmi का फ़ोन है और उसमें स्क्रीन लॉक लगाने के बाद आपके स्क्रीन लॉक पर कुछ इस तरह से इमेज वगैरह शो हो रहे हैं, यहाँ पर आपके सामने glance का आइकन आ रहा है। अगर आप यहाँ पर इस तरफ स्लाइड करते हैं तो यहाँ पर आपके सामने अलग-अलग wallpaper शो होते रहते हैं। अब ऐसे में आपको लॉक लगाने का फ़ायदा नहीं होता है, क्योंकि कुछ लोग लॉक इसलिए लगाते हैं उनका जो फ़ोन है उसे बच्चे ना छेड़े। तो ऐसे में होता क्या है, glance ऐप की वजह से अगर आप लॉक कर देते हैं तो बच्चे यहाँ पर इस तरफ स्लाइड करते हैं और यहाँ पर बच्चे गेम खेल सकते हैं या फिर ऐसे ऐसे करके wallpaper देखते रहते हैं और वो बोर नहीं होते हैं। तो अगर आप अपने फ़ोन से इस glance फीचर को हटाना चाहते हैं, यहाँ से wallpaper को हटाना चाहते हैं, तो आप कैसे हटा पाएंगे ये जानने के लिए आपको ये video लास्ट तक पूरा देखना है और मैं आपको इस video में बताऊंगा आप कैसे glance फीचर को हटा सकते हैं। जैसे कि लॉक स्क्रीन लगाने के बाद आपके सामने यहाँ पर wallpaper शो होते रहते हैं, यहाँ पर गेम्स वगैरह शो होते रहते हैं। तो ज़्यादातर अगर आप इसे हटाने का प्रयास करते हैं, आप यहाँ पर करते क्या है, यहाँ पर प्रोफाइल के आइकन पर टच करते हैं और उसके बाद आप यहाँ पर सेटिंग्स पर टच करते हैं और यहाँ से आप अपने फ़ोन को अनलॉक करते हैं। अपने फ़ोन को अनलॉक करने के बाद आपके सामने ये सेटिंग आ जाती है और आप यहाँ पर glance for mi feature देख सकते हैं, जहाँ पर इसे टर्न ऑफ करने का फीचर दिया गया है। लेकिन अगर आप यहाँ पर इसे टर्न ऑफ कर देते हैं, हमने ये टर्न ऑफ कर दिया है, लेकिन टर्न ऑफ करने के बाद भी जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने इसे टर्न ऑफ कर दिया है। अगर मैं यहाँ पर लॉक लगा देता हूँ और यहाँ पर इसे देखता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी भी यहाँ पर glance फीचर शो हो रहा है। इस तरफ अगर मैं स्लाइड करता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर wallpaper शो हो रहे हैं और यहाँ पर गेम वगैरह अगर हम खेलना चाहते हैं तो खेल सकते हैं लॉक लगाने के बाद भी। लेकिन हमें ये फीचर हटाना है, तो इस फीचर को हटाने के लिए हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करना है। मैं यहाँ पर अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करता हूँ और सेटिंग्स को ओपन करने के बाद अब आपको नीचे स्क्रॉल करना है और ज़्यादा से ज़्यादा आप क्या करते हैं, यहाँ पर लॉक स्क्रीन पर टच करते हैं और लॉक स्क्रीन पर टच करने के बाद आपको यहाँ पर glance for mi feature मिल जाता है और यहाँ से आप इस फीचर को ऑफ कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर अगर आप टच करेंगे तो यहाँ से ये ऑफ हो जाएगा, लेकिन यहाँ से ऑफ करने के बाद ऑफ नहीं होता है। अब भी यहाँ पर ये जो फीचर है ऑन होता रहता है। अगर हम यहाँ पर लॉक लगा देते हैं तो अब भी यहाँ पर हमारे फ़ोन में ये फीचर शो हो रहा है। अब मैं आपको बता देता हूँ इस फीचर को आप जड़ से कैसे हटा सकते हैं जिससे लॉक स्क्रीन लगाने के बाद glance फीचर आपके सामने शो ना हो। तो इसके लिए अब आप यहाँ पर सेटिंग्स पर टच करेंगे। अब आपको मैं मेन जानकारी देने वाला हूँ कैसे आप इसको हटा सकते हैं। अब आपको video में ध्यान लगाने की जरूरत है। सेटिंग्स में आने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और नीचे स्क्रॉल करने के बाद आप यहाँ पर ऐप्स पर टच करेंगे। ऐप्स पर टच करने के बाद अब आप यहाँ पर मैनेज ऐप्स पर टच करेंगे और मैनेज ऐप्स पर टच करने के बाद आप यहाँ पर ऊपर थ्री डॉट पर टच करेंगे। यहाँ पर थ्री डॉट पर टच करने के बाद अब आप यहाँ पर शो ऑल ऐप्स पर टच करेंगे। शो ऑल ऐप्स पर टच करने के बाद अब आप यहाँ पर सर्च करेंगे wallpaper. हम यहाँ पर wallpaper सर्च कर देते हैं। तो हमने यहाँ पर wallpaper सर्च किया और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक एप्लीकेशन आ चुका है wallpaper कारोसोल। आपको इस पर टच करना है और आपको इस एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर देना है। यहाँ पर आपको नीचे अनइंस्टॉल पर टच करना है और अब आपको यहाँ पर ओके कर देना है। अब ये जो ऐप है हमारे फ़ोन से अनइंस्टॉल हो चुका है। अब अगर आप अपने फ़ोन पर लॉक लगाएंगे, जैसे कि मैं यहाँ पर लॉक लगा देता हूँ, तो आप देख सकते हैं हमारे फ़ोन से glance फीचर हट चुका है। अब यहाँ पर पहले की तरह wallpaper नहीं आएंगे, हमारे फ़ोन से glance फीचर हट चुका है। इस तरह आप बड़ी आसानी से अपने फ़ोन से glance फीचर को हटा सकते हैं। video अगर आपको पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। मैं मिलता हूं आपसे अगली इसी तरह की नॉलेजेबल video में। तब तक अपना ख्याल रखिएगा और हमारी यह video देखने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया।